एक तरफ केजरीवाल धरने पे बैठे हुए हैं, दूसरी तरफ बीजेपी केजरीवाल के खिलाफ धरना धर रही है।
जी।
ये आम पब्लिक कहाँ धरना धरे?
देखिए सर, फ़र्क है, दोनों धरनों में भी फ़र्क है। केजरीवाल जी कहाँ धरना गए? केजरीवाल जी गए एलजी से मिलने, उनसे बात हुई, उनकी मुलाकात हुई, बाहर निकले, एलजी हाउस के ऑफिस में बैठ गए, एसी में लेटे हुए हैं, धरना हो रहा है। आम पब्लिक की बात करते हैं, आम पब्लिक भी रोज़ धरना कर रही है। आम पब्लिक का धरना आपने देखा होगा, पानी के टैंकर लगे हुए हैं, लाइनों में लगे हुए हैं, धरना ही तो है वो। घर से निकल गए चार बजे पाँच बजे, इंतजार कर रहे हैं सूखी नलों में कि पानी आएगा, इंतजार कर रहे हैं, बैठे हुए हैं, जबान सूख गई है, पानी नहीं मिल रहा है, धरना ही तो है। दोनों धरनों में अंतर है, एक एसी में बैठ के धरना हो रहा है, एक खुली चिलचिलाती धूप में धरना हो रहा है।
लेकिन वो जो एसी में बैठा है वो भी ये कह रहा है कि मैं आम पब्लिक के लिए काम कर रहा हूँ।
देखिए सर, आम पब्लिक के लिए कह कह के तो वो आज दिल्ली का मुख्यमंत्री बना है। उसने कहा मैं तो आम आदमी हूँ जी, मैंने को तो कुछ नहीं चाहिए, मेरे को गाड़ी भी नहीं चाहिए, गाड़ी ले ली, मेरे को बंगला नहीं चाहिए, बंगला ले लिया, मेरे को सिक्योरिटी नहीं चाहिए, आज देखो दस दस गाड़ियाँ लेके चलता है वो। तो वो आम आदमी कह कह के दिल्ली का मुख्यमंत्री बन गया है। अब पहले आम कहता था, देखो कॉन्ट्रडिक्शन, पहले आम आदमी कहता था अपने आप को, आज दिल्ली का मालिक कहता है।
एक अभियान आजकल जो बीजेपी ने छेड़ा हुआ है जनसंपर्क वाला, ये क्या है और कितना कारगर है?
देखिए, इसके विषय में मैं ये बताना चाहूँगा, हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं माननीय अमित शाह जी, उन्होंने 2019 के चुनाव को ध्यान में रखते हुए लोगों से मिलने का एक संपर्क फॉर समर्थन के नाम से एक अभियान शुरू किया है, जिसके माध्यम से हम समाज के प्रतिष्ठित लोगों से मिल रहे हैं और उन्हें मोदी जी की जो चार साल की जो उपलब्धियां रही हैं उनसे लोगों को अवगत करा रहे हैं। इससे पहले जो कांग्रेस की सरकार थी, जो रोड्स का जो निर्माण होता था, पर डे सात किलोमीटर रोड बनता था। आप अचंभा करेंगे, बयालीस किलोमीटर पर डे रोड बन रहा है। कितनी बड़ी बात है। शहरों को जोड़ने का काम गांवों से किया जा रहा है। अमेरिकन राष्ट्रपति ने एक बात कही थी जो मेरे को हमेशा याद आती है और मैं कहीं भी बैठता हूँ तो ये बात अवश्य करता हूँ कि उन्होंने कहा कि अमेरिका आज अमेरिका इसलिए नहीं है कि उसने अमीर होने के बाद रोड्स का निर्माण किया। अमेरिका आज इसलिए अमेरिका है कि वहाँ पे पहले रोड्स बनाए गए, इसलिए वो इस लेवल तक पहुँचा। जब तक आप गांवों को शहरों से जोड़ोगे नहीं, विकास की गंगा गांव तक नहीं लेके जाओगे, तो देश का सही से निर्माण नहीं होगा।
लेकिन सिर्फ प्रतिष्ठित लोगों से मिलने से आप नहीं जीत जाते। दूसरी बात, चार साल के बाद में अगर आपको अपने काम लोगों के सामने गिनवाने पड़ रहे हैं तो क्या ये एक प्रश्न चिन्ह नहीं होता है? जब काम हुआ है जब काम हुआ है तो वो तो लोगों को दिखता है।
नहीं
जो विकास की जो गंगा है अगर वो निकली है तो वो हर जन जन तक पहुँची, तो उसमें आपको या बीजेपी पार्टी को ज़रूरत क्या पड़ती है जाके बताया जाए?
देखिए, मैं आपको इस विषय में ये कहना चाहूँगा कि हम लोग ना बड़ी शॉर्ट मेमोरी रखते हैं। हम चीज़ें देखते तो हैं, हुआ है, फिर थोड़े दिन बाद भूल जाते हैं।
वोटर को रिझाने की बात तो नहीं है कि जब अमित शाह जी जब उनके घर जाएंगे तो वही जो है वोटर्स जो है रिझाए जाएंगे।
देखिए, इसमें कुछ गलत भी नहीं है। हाँ, अगर हम लोगों तक पहुंच रहे हैं और बता रहे हैं कि हम लोगों ने ये काम किए हैं और ये काम आप लोगों की भलाई के लिए की है, चाहे वो उज्ज्वला योजना हो, चाहे वो उज्ज्वला योजना के माध्यम से गरीब औरतें जो जंगल से लकड़ियाँ बीन के लाती थी, आंखें खराब होती थी, शरीर खराब होता था उनका, उनको फ़ायदा पहुंचाने का काम हो, मुद्रा योजना हो जिससे हम पचास हज़ार से दस लाख रुपए तक का युवाओं को लोन दे रहे हैं, स्टैंडअप योजना, स्टार्टअप योजना हो जिसमें हम अनुसूचित जाति और महिलाओं को दस लाख से पचास लाख तक का लोन दे रहे हैं, ठीक है ना। विभिन्न योजनाएं हैं। जैसे अब आप चीज़ों को कंपेयर करोगे तो मोदी सरकार में इतने काम हुए हैं जो लोगों को पता तो है, लेकिन मैं फिर बार बार बोलूँगा लोगों की मेमोरी थोड़ी शार्प है और चुनाव से चीज़ें तय होती हैं। तो हम लोग हम लोग चुनावी मोड में आ चुके हैं। 2019 की तैयारी है और 2019 में दोबारा से जोर शोर से मोदी गवर्नमेंट आ रही है।
आपने अभी आज जो है बिजली और पानी का मुद्दा उठाया। केजरीवाल कहते हैं कि जितनी भी मतलब पिछले पाँच साल से मैंने बिजली का रेट नहीं बढ़ने दिया, ठीक है, और आम पब्लिक खुश है। आ, आप उसके लिए कह रहे हो कि जो है बिजली का हमारा मुद्दा है।
बिजली के दाम नहीं बढ़ते, लेकिन कब? जब चुनाव सामने होता है। एमसीडी के चुनाव थे, आपने देखा होगा बिजली के बिल आने ही बंद हो गए, क्योंकि वो सब्सिडी देता है। सब्सिडी कौन सा उसके घर की सब्सिडी है? सब्सिडी भी तो दिल्ली की जनता की सब्सिडी है, जिससे वो सब्सिडी दे रहा है। दिल्ली की जनता से पैसा इकट्ठा किया, उसमें सब्सिडी दे देता है। लोगों को लगता है कि हमें लाभ हो रहा है, लेकिन पैसा तो वो दिल्ली की जनता का ही है ना। और थोड़े दिन बाद जैसे ही चुनाव खत्म होते हैं तो बिल आते हैं डबल, सीधा लाल बिल आ जाता है। आपने देखा होगा पिछले एमसीडी के चुनाव में। इसी तरह आज आज क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं केजरीवाल को लग रहा है कि मेरा ग्राफ गिर रहा है। उसने उसके इंटरनल सर्वे में ये बात आई है कि उसका ग्राफ गिर रहा है, दिल्ली की जनता उसे पसंद नहीं कर रही है। सीधा घर से बाहर निकला और एलजी हाउस में जाके मैं तो धरना दे रहा हूँ जी। तो ये सब प्रोपगंडा है, डबल फेस है, वो गिरगिट की तरह समय समय पर रंग बदलता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। केजरीवाल से दिल्ली की जनता उकता गई है, उनका मन बदल चुका है, उससे का सत्ता से हटने का समय आ चुका है। दिल्ली की जनता ने मन बना लिया है, उन्हें बड़ी उम्मीदों के साथ उसको सीएम बनाया था दिल्ली। और जब उम्मीदें टूटती हैं ना तो बहुत जोर से आवाज़ आती है। तो उसका वक्त आ गया है, अब उसको जाने का समय हो गया है।
बहुत बढ़िया बात है। मुकेश शर्मा जी के हिसाब से आ, अब आम आदमी पार्टी का वक्त चला गया है और इनके हिसाब से बीजेपी का वक्त आया, ये तो चलो आने वाला वक्त ही बताएगा। Thank you so very much, आप आए, बहुत बहुत धन्यवाद।